बिरीज के ओपर से पानी खतम नहीं हुआ है तो आपको दिखाने जो सड़क बनी हुई होती है वो निकल रही निकल चुकी है अभी भी इतना पानी है असलाम आलेकुम दोस्तो आज फिर से हम पहुंच चुके हैं काफी दिनों के बाद लोडसूर बिरीज आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं तो अभी हम फिलाल नाका नमबर एक में है तो यहां पर बेरेकिट लगाया गया है पुलिसों की नाका बंदी है तो आगे पैदल ज वो सबस्क्राइब करें और बेल लेकिन पो जरूर दुबाएं पानी कितना उतरा है कहां तक है बिरीज के उपर क्या गाड़ी जा सकती है नहीं जा सकती है आपको सारा बताएंगे यहाँ पर तो वीडियो को पुरा देखें और जूदा से ज्यादा शेयर करें अगर आप हमारे चैनल में नए है तो हमारा चैनल यस्तर चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाएं ताके नए नए वीडियो अपलोड होती ही आप तक नोटिफिक्शन के जरे पहुंच सके जज़ा को दिख सकते हैं तो देख सकते हैं काफी लोग सबस बहु dramatically है जाने के लिए किस तरह से जाना है वो देखने के लिए आचिके हैं और यहां पर देख सकते हो बेरेकेट लगाकर नाकावदी करद्धार दिया दोस्तों यहां पर गैरीज बगेरा यहां पर मस्जिद सिद्धी का आपको दिखाई दे रहा है यह आरजी मस्जिद है तीन टाइम की नमाज होती है यहां पर जोहर असर और मगरीद की नमाज होती है और यह पूरे के पूरे यहां पर दुकानी है आपको पानी कहां तक आया प्रेकल राद रहूप मिली खावक हां मुलका करें हैं रहा हुब भी आपखा पानी theatre गोवा जातिक हाे हैं पूर अब भी भी पानागी आपका देख सकरेंवे एगां प्रेबार मुलका ओर आपक देख सकते हैं यहां तक पानी आ चुका था और आपको महां का नजारा बताएंगे महां का मनजर बताएंगे किस तरह से कहां तक पानी आया था यह पूरा पानी के अंदर था यह पूरा एरिया पानी के अंदर था 2019 और 2021 से ज्यादा नहीं आया पानी मगर अल्ला के शुक्र है थोड़ी सी खतम हो गया है तो दूआ करें ऐसे बार बार आने वाले आज़ाब से अल्ला बचाए क्योंकि लोगों को बहुत तकलिफ होती है तो अल्ला इसे तकलिफ हों से बचाए तो दोस्तों यहां पर देख सक तो यह पूरा पानी अभी भी खेतों में पानी है यह रोड की हाइट होने के वज़े से रोड को हाइट करने के वज़े से अभी भी रोड पर पानी नहीं है अभी भी काफी पानी यहां पर है आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर देख सकते हो यहां पर देख स करके हम यहां पर सुबों की नमाज पढ़कर आ चुके हैं आपको दिखाने के लिए तो देख सकते हो यहां पर अभी भी इतना पानी है पानी की रफ्तार अभी भी है देख सकते हो पानी जा रहा है दोस्तों यहां पर देख सकते हो अभी यह रस्ता आपको दिखा रहे हैं यह रोड के उपर की जो डामबर की जो सड़क बनी हुई होती है वो निकल रही निकल चुकी है पानी का भाव के होजे से देख सकते हो यह पूरे तुकड़े तुकड़े होकर रोड पर निकल के आ कि हैं यहां पर देख सकते हो एक गरीब लोगों के दुकान थे हैं जो अपना रोजाना का गुजारा करते थे उनके चादर वगेडा यहां पर बेचा करते थे यह लोग और बैट वगेडा जो रोजाना का बिजनिस था इनका ओभी पूरी तरह से खराब हो चुकर अभी देख सकते हैं पानी का इतना बहाव रहने के बावजूद यह अभी भी यहीं पर सलामत है थोड़ा सा जुका हुआ है इनकी महिनत को सलाम है वाई तंबल गड़ाले से देख सकते हैं यहां पर बैट वगेरा बेचने के समान इनकी पस है अंदर समान काड निकाल कर लेकर गए होंगे तो दोस्तों देख सकते हो यहां पर पानी कहां तक है आपको पतानी क्यों कूश्चिस करेंगे यह रोड अभी परहाल खराब हो चुका है आपको यहां पर पानी उतरने के बाद भी यहां पर जाने की पर्मेशन नहीं रहेगी तो दिखलाते हैं बने रहे हमारे साथ यहां पर देख सकते हो लोगों के जो यहां पर रोज मर्रा की जिन्दी की गुजारने के कुछ सामान बेचने वाले लोग थे वो उनके पूरे दुकाने अभी फिलाल तूट चुकी है यहां पर देख सकते हो अभी भी काफी पानी यहां पर है यह लोडसूर बिरीज का नया अपडेट है तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें वही जो चैनल में ने हैं और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को शरूर दबाएं ठीक है वही देख सकते हो यह पानी का और नजारा आपको बता रहे हैं जाये पानी कि तो दोस्तों देख चिप्ते हो यहां पर पानी अभी भी रोड़ पर रहें बिरीज के ओपर देख पानी खत्म नहीं हुआ है तो आपको दिखानी के लिए कल यहां पर आने की बिल्कुल परमिशन नहीं ती तो आज आपको तोड़ा सफर ताय करके वहां से पैदल आना पड़ा तो यहां पर देश सकते हो पानी अभी वी गाड़ियां नहीं जा सकते हैं और हज़ा ने वौश yo नहीं जा सकती हूँ बिस्प्राराइब वहां से आसकते आय इस原ust Ali पानिया के शायद इंशाल्ला कल तक फानी को जाएगा रात में तो इंशाल्ला पुरा खतम का बनाएंगे तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें वहां पर रस्ता खुला हुआ है वीडियो को जरूर देखें